अगर आपको पास rainbow का है तो उसमें भी यही translation है यह अपुसर नहीं लेंगे कि हमारे पास ये जोफने यह rainbow का है तो उससे भी पड़ सकते हैं.. तो देखेंगे बच्चों, मैंने अपलोब आकार की मात्रा वाले नेम लिखना सिखा दिया थहा नेमिंग्ग और बिन मात्रा वाले भी सिखा दिया था जिसमें था मदान कमल बिना मात्रा वला और आकार की मात्रा वला राम राज दास था भी पढ़ा दिया था अंस्वार की मात्रा वला भी पढ़ा दिया है रंग और चंडर बिंदु वला भी पढ़ा दिया था अपलोको तो अब हम लोग पढ़ेंगे exercise 7 जिसमें छोटी E और बड़ी की मात्रा वाले नाम को लिखना सीखना है तो बच्चेव आप लोग को पता है छोटी E, I से छोटी E और डवल E से बड़ी होता है लेकिन नाम में क्या होता है? हम लोग नाम में अगर बड़ी की मात्रा है तो कहीं पर आई भी लगा सकते हैं और डवल E भी लगा सकते हैं जैसे देखिए तक पहले exercise लिखे आज हम लोग exercise in English 7 और देखिए आई बड़ी की मात्रा में कहीं आई यह तो कहीं इ तो हम लोग क्या करते हैं यह जब हम लोग translation बनाते हैं यह दा आई की मात्रा इसके लिए क्या लिखते हैं आई आप देखिएंगे यह गया बड़ी इसका मात्रा देखिए यह है इसका इधर से है इधर से है इसके लिए आपनों क्या चीजित का प्रियोग करते हैं आई का भी करते हैं और दवल E का प्रियोग करते हैं गठोल यह लेव्ट साइड से होता है वो राइट साइड से अथा है देखिए चोड़ी इंग के लिए आई और बड़ी इंग के लिए आई और ड़ी नाम में यह सिर्फ नाम में होता है जैसे लिखेंगे जैसे हमदों लिक्केँ ये गीता क्या है है गीता? तो मुझे की डे में लिकसापते हैं चलिए हम लोग इकसरीस 7 के तरफ चलते हैं बच्चों अब इकसरीस 7 के तरफ ंम लोग चलते हैं यह क्या है? हा रह रह पे छोटी की मात्रा क्या हो यह? हरी अब लोग क्या होंगे X से हा X है हा R से रह और यह छोटी की मात्रा कांगा गोगा है तो मैंने क्या बोलाए है I लगाने के लिए पोगया दा हरी आप सेकेड़ दिखिये र, ब, व, व, व पे छटीकी मात्र वैँ क्या हो गया रभी तो आघर से होता है र, आघर में दिखे के व, और दिखों दो ब पे छटीकी मात्र वैँ तो हम लोग आए दिखेंगे रहेला रभी उसके बाद क्या है तो बकर देंगे देंगे तलाबेस और इसका देंगे चौटील की मांध्रा, फ़रण मेध्री की तो सबसे पहले तलाबेसा ना इसमेरफिटिती और इस ते ये से लिए आई, यहा दिखिये आई, वो क्या ससी, उसके बात एक लिए, नौ, नौ, नौ पेड, तर गी ना होया, छोटी की मांत्रा, क्या होगा मनी, तो A इसे होता है, नौ, M, A, N, I, क्योंकि छोटी की मांत्रा है, तो I तो हो कहीं, मनी, उसके बात एक क्या है, तलापेशा, सोटी की मांत्रा, रुब, C, तो तलापेशा के क्या होता है, SH, छोटी की मांत्रा किस पर है, सोटे, तो हम यही पे आई देंगे, बंचो जिस लेटर पे, जिस अप्छे पे मांत्रा होगा, उजी पे आई यहाँ डवल E का प्रयों होगा, तो यह तलापेशा पे यहाँ पे यहाँ पे नो पे था तो यहाँ आई लिखा, यह तलापेशा पे रहे तो यहाँ पर आई लिखना होगा, E से चाहिए, C, C होगिया, अविस्टा किस पर होगी, V, Sip, क्या है? चलापेशा प्रयों चोटी की मांत्रा, अवो अकार, C होगिया, C, C करते के चलापेशा, चोटी की मांत्रा लागा होगा, तो I लगाणिया, C, और V से वो, याँ देखिए अकार लगा हुगा है, दिसके लिए हम क्या बता है थे ए सिभा उसके बाद देखिए नौ नौ पे छोटी की मात्रा और त्लांबे शो अकार क्या लिखिए में नौ का क्या होता है? एन अब मात्रा किस लिटर पे लिखा हुगा है? नौ पे, किसका छोटी की मात्रा की क्या होगा? आई और स्वा के लिए बताएए एसे और अकार चे लिए ए ए निशा वी मल वाव वा के छोटी की मात्रा है तो सब सब लिए वा का बढ़ा लिए वी इस पर को सब मात्रा है छोटी क्या लगेंगे? आई उसके बाद मा एन ए मा उसके बाद लो एल से लो वीमल वा छोटी की मात्रा अजया क्या हो क्या? वीजे तो वी से वा छोटी की मात्रा है तो आई जे दिजे जे से ज़ ए से ज़ और वा वीजे उसके बाद की क्या है? तलाब्वे सा तलाब्वे सा उपे चटी की मात्रा और वा अम सीबम सबसे पले तलाब्वे सा का एस्पेरिंग कीजिये? एसे मात्रा वारा है कुन सा? चटी क्या तो आई लगा देंगे और वा वा वीए और एंड से मौ क्या हो गया? सीबम आप चालिए इसकाट लेए सीबम की पाद किशन का पे चटी की मात्रा क्लाब्वे सा किशन क्या हगा? कि आई एसे अ ए དགཁ ཁགསླ ཁགར ཚུགན གསླ གའིག དུ རོགསི ཧསླ-དམའི, ཀསླ-གསླ-དུ སློག ཀྲོས རླངས तो अमलो आई नहीं रेंगे हाप़ पॉप ए मात्रा है तो पॉप ए हम आई लोग आए के का P और देखे पॉप ए चोटी की मात्रा है तो आई नहां लगेगा P के पास और L कपिल और ना ना पर चोटी की मात्रा और लग अनिल A से आ, N से ना, ना पर चोटी की मात्रा आई और L अनिल सा र पर चोटी की मात्रा तो अकार सरीता, A से सा, आप देखे र, मात्रा किसी पर आई र, चोटी की मात्रा तो आई देगे T से तो और यहां पर अकार है A देखे ना, सरीता उसके बाद क्या है क, व, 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 पर हसी, तो अकार, कभी, ता क्या लिखेंगे क्या से क, और व, से, व, और व, पर चोटी की मात्रा तो आई लगादेंगे T से तो, A से, अकार, कभी, ता उसके बाद है विकास देखेंगे, यहां देखेंगे, व, पर मात्रा है तो व, पर आई लगेगा जहां पर मात्रा होगा, उसी में आई यहां लिखा प्रयोग होगा केसे कार, अकार लगा होगा है K में K में हो देदी हो और S S में आकार नहीं है विकास उसके बाद देखें क्या है विहार तो क्या लिखेंगे V से होता है, व आदेखें quay में चोटी की मात्रा है तो आई लगातेंगे बी के साथ और एच से हाँ और अकार दिया हुआ है न और आज से रख विहार उसके बाद क्या है सो सो पे बढ़ी की मात्रा तो अकार सो पे बढ़ी की मात्रा हुआ तो सी तो अकार सी ता एस देखें यहाँ पे बड़ी की मातर लगा हुआ है, बड़ी का, है ना, तो हम आई भी दे सकते हो और डवली इं भी रहते सकते हैं, तो देखें, एस आई टी ले सीता, या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एस आई, एस डवली टी ए, सीता, तो बच्चों हम लोग ये दोनों लिख सकते हैं, ठीक है, सीता ने, लेकिन जादा तर ये ही लिखाता है, एस आई टी ए, सीता, उसके बाद, क, व, बहुत बड़ी की मातरा, और रव, कभीर, तो कभीर के हम लोग क्या लिखेंगे, के से को, आ, या पर बहुत है न, तो गी दे देंगे, डवली, बड़ी की मातरा है न, तो हम लोग क्या करेंगे, डवली लगा देंगे, आग लिखेंगे, कभीर और आई भी लिख सकते हैं, और हम लोग कभीर है आई भी लिख सकते हैं A-S-A K-A-B-I-R कभीर ऐसे भी लिख सकते हैं क्या पर भी देखिए सीता हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं सीता ठीक है? उसके बार देशिए रहीम रहीम तो क्या पर लिए है? आर से रह आर ए रहीम इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं रहीम लेकिन जादा तरह यहीड आता है रहीम में उसके बाद देखिये रहीम के बाद क्या है? रुच्चो सीला सा पर बड़ी की मात्रा सीला अकार सीला तो क्या लिखेंगे? एसे से सा और बड़ी की मात्रा लगा लुए है तो क्या लिखेंगे? एसे चाहिएले और सीला दोनों लिख सकते हैं दोनों सही होगा और उसके बाद देखिये लिला लिला तो क्या होगा? एल एल पे बड़ी की मात्रा है ना? तो हम लोग पहले आई लगा लिखेंगे? एल आई एल एल लिला यह भी होगा? और एल डवल की एल लिला दोनों हो सकता है जी जापे बड़ी की मात्रा जी ला अपर जील क्याले चेंगे? जापे बड़ी की मात्रा है एल क्या होगा? जील इसको दो टैप से लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं और ऐसे लिख सकते हैं जील दिख देख क्या लिखेंगे इसका? दी डी एग टी भी लिख सकते हैं और दी दमल ली टी भी लिख सकते हैं दी दी उसके बाद क्या है? श्री इसको क्या से लिखेंगे? अज़ अब देखिए गीता क्या लिखेंगे? जी आई टी ए गीता और बडी की मात्रा है इसलिए जबली टी ए भी गीता लिख सकते हैं दोना लिख सकते हैं उसके बाद क्या था? हीरा हाँ आपे बडी की मात्रा और रख हीरा तो क्या लिखेंगे? एक से हा और इसलिए बडी की मात्रा है ना? तो आई आरे ये भी लिखेंगे और ऐसे भी लिख सकते हैं ए जबली आरे हीरा उसके बाद देखिए नवीन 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 तो बच्चो आप लोगों को ये ट्रांसलेशन समझे आए इसलिए सेबन ताथा छोटी ए और बड़ी ए की मात्रा वाले समझे तो बच्चो आप लोगों को अच्छी करा से समझ गया आया ना? मैं एक पर रीडिंग करा दूं आप लोगों को देखिएंगे ह-a-r-i-hari, r-a-r-i-w, s-h-a-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-i-s-h-v-e-s. SHIVM Civa, KISSHM Kisha, KAPIL Kapil, ANIL Amil, SARITS Charita, KABITKーagita, BIKAS Bikas, V I H U R V R S I T S C T A S W T C T A कभी K A V I R कभी K A V I R कभी R A H I R R A R A D O H I S रहीं रहीं आप देखिये S H I L A S C L A S H E L A S C L A L I A L E L A L E L A J H I L G E L J H I L G E L जील में यही सही है ज़्यादा तक इसको नहीं लिखेंगे लाइने जील दिप में ज्यादा तक यही सरी होगा इसको निटाब इस जील, यही सरी होगा जील में ज, H, W, L, जील और इसमें डिप में यही परफेक्ट होगा इसमें दोनों होता है JITA घीता, GETA घीता, HIR और HEE आडे दोनों होता है Na V यही नभी, NA V an B, Na V, NB तो बत्णों आप आप लोग को Exercise 7 को समझने में कोई दिक्कत तो नहीं हो आफ लोग को अच्छी तरह से Exercise 7 समझ़ दे आ गए आगे तो लाइट करें और भूजे कमेंट करके बताये, कि आप लोगों एक्साज तक समझ में आया की नहीं यह बचो चोटी और बड़ी की मातरा से मैंने आप लोगों को बताया था इसके आगे मैं आप लोगों छोटाउ और बड़ा की मातरा से बताऊंगि और आप इसको दियान देंगे, याद करेंगे इसको अच्छी तरह से ताकि आगे translation मनाने में आप लोग को sentence लिखने में गलत ना हो word लिखने में spelling problem नहीं हो इसको अच्छे धंग से आप लोग याद करेंगे ठीक है बच्चो? आप लोग को परने में कैसा लेगा मुझे बताएंगे थैंक यू, have a nice day